कुछ विसंगतियों की बात पूर्व सैनिक साथियों द्वारा मुझे बताई गई और मैंने भी उसको देखा। वास्तव में कहीं टेक्निकल कमियाँ उसके अंदर हैं। मैं शीघ्र ही माननीय रक्षा मंत्री से समय लेकर और इनके प्रतिनिधि को साथ लेकर जाऊंगा, क्योंकि ओआरओपी अगर लागू किया है तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। उसमें कहीं कोई विसंगति है तो उसको ठीक भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार करेगी। मैं अपने सैनिक भाइयों को भरोसा दिलाता हूं कि आप नरेंद्र मोदी जी पर भरोसा रखिएगा। वो ऐसा व्यक्ति है जिसे आपने देखा होगा कि जो दिवाली मनाने के लिए सैनिकों के बीच में जाता हो तो सैनिकों की इतनी चिंता करता होगा। और मुझे पूरा भरोसा है कि जो विषय आपने उठाए हैं रक्षा मंत्री जी के माध्यम से उन तक पहुंचेंगे और उसका निराकरण।
दोस्तों, अब बीजेपी के बड़े मंत्री के द्वारा कह दिया गया कि ओआरओपी सेकंड रिवीजन में जो विसंगतियां हैं उनको सुधार किया जाएगा। यानी कि बीजेपी नेताओं ने भी मान लिया कि ओआरओपी सेकंड रिवीजन में बहुत सारी गलतियां हुई हैं, हमारे पेंशन धारकों को जो नुकसान हुआ उसकी भरपाई की जाएगी। जी आप ये टेबल देख रहे हैं, इसके माध्यम से हम आपको बताएंगे कि कितनी आपकी pension होनी चाहिए थी और कितनी आपको pension दी गई है। सभी अपडेट इस वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। आप किसी भी रैंक से रिटायर्ड है, सिपाही से लेकर या फिर लेफ्टिनेंट जनरल तक किसी भी रैंक से रिटायर्ड है तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आप देख सकते हैं दोस्तों, सिपाही रैंक की अगर हम बात करें तो उन्नीस हज़ार से लेकर बीस हज़ार तीन सौ चौरानवे तक उनकी pension बढ़नी चाहिए थी, बेसिक pension, लेकिन बढ़ाई कितनी, अठारह हज़ार आठ सौ सात रुपये। उसी प्रकार से नायक की कितनी बढ़नी चाहिए थी दोस्तों, इक्कीस हज़ार नौ सौ तीस तक। हवलदार की देखें बाईस हज़ार दो सौ चौरानवे रुपये तक बढ़नी चाहिए थी। उसके बाद नायब सूबेदार की सत्ताईस हज़ार पाँच सौ सत्तानवे, सूबेदार मेजर की अड़तीस हज़ार आठ सौ तिरसठ और मेजर की देखा जाए तो सत्तर हज़ार आठ सौ सत्ताईस रुपये तक जो है बढ़नी चाहिए थी pension. उसके बाद लेफ्टिनेंट कर्नल आ गए अठानवे हज़ार आठ सौ बत्तीस, colonel, brigadier, major general, lieutenant general. तो आप अपनी पहुंच करके जो pension आपकी बनती है वो देख सकते हैं। अब इस पर सुधार किया जाएगा। खुद बीजेपी के बड़े नेता के द्वारा कहा गया है कि मैं इस मुद्दे को रक्षा मंत्री तक पहुंचाऊंगा और इसमें जो जो बदलाव किए जाएंगे, जो जो विसंगतियां उनको सबको ठीक कराया जाएगा और हमारे पेंशनधारकों को इसका फायदा दिलाया जाएगा। तो खैर अब देखने वाली बात है कि कब और कितना टाइम लगता है ये सब होने में। इसमें आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे ऐसी बड़ी अपडेट। सभी को जय हिंद, जय भारत।